नमस्कार दोस्तों मैं फिर से हाजरू हूँ एक नए वीडियो के साथ दोस्तों आज का वीडियो है स्लिंग फेन इस्टेटर जब जल जाता है तो उसकी कोईल को काट कर निकालना पड़ता है तो हमने ऐसा कटर बनाया है इस कटर से हम सिलिंग इस्टेटर की कोईल को एक साथ कम लगती है और हात हमारा दुखता भी नहीं है तो इसे हम देखेंगे कि कि स्थरे से को यह कॉइल को काड़ता है और काड़ता है यह नहीं कारता है ओ झाल में दिखाने वाला हूं तो चलो हम एक लेते इस्टेटर तो सिलिंग फेन का इस्टेटर मेरे पास जला हुआ है तो वही हम काटेंगे तो मैं ले लेता हूं एक इस्टेटर तो मैंने लिया है यह इस्टेटर तो अब हम इसे काटने वाले तो पहले हम दो को काटेंगी इस तर से लगा कर इस तरह से दबाएंगे तो एक साथ दो कड़ जाएगा यह देखिए अगर हम एक कोईल को काट तो एक भी काट देगा और दो कोईल काट देगा तो इसी तरह से सभी कोईल को काट ले ला है तो पहले हम रनिंग कोईल को काट रहे हैं यह बाहर की जो कोईल होता है यह रनिंग होता है और इस्टार्टिंग अंदर का होता है तो पहले हम रनिंग कोईल को काट कर निकाल लेते हैं फिर हम इस्टार्टिंग कोईल को काटेंगे तो इस तरह से देखिए कट चुकी है कोई और एक भी वायर नहीं चुटा है यह देखिए बिल्कुल अलग-अलग को कर दिया है अब हम आराम से निकाल सकेंगे यह देखिए इस तरह से हम कोई को निकाल लेते हैं तो हम स्टार्टिंग जो सोरी रनिंग की जो कोईल है वो पूरी कोईलों को निकालने के बाद ही स्टार्टिंग कोईल में कटर लगेगा है तो हम पहले रनिंग कोई निकाल लेते हैं तो करीब करी हमारी रनिंग कोईल है वह कंप्लीट होने वाली है और फ तो हमारी कोईल की दो कोईल और बचा है तो या तीन कोईल है कंदों का को पिर हम स्टाइनकोई काटिंक करेंगी हर मुद क्योंकि इसकी जो स्टाइन की जरुटिया वह छोटा होता है तो दोनों साथ नहीं लग पाएगा इस में तो इस तरह से हम इस्टार्टिंग को काटेंगे तो यह देखिए दोनों में नहीं लग पाए गाई एक कोईल को कार देना तो एक साथ कड़ जाता है देखिए तो दोस्तों आप इस तरह से बना सकते हूं और अपना जो काम है वह आसान कर सकते हूं क्योंकि इसे हाथ में हमारे दुखता नहीं और जो कटर होते हैं यह वह हाथ में हमको तकलीव करते हैं वह अंगोली पर छाले भी हो जाते हैं उससे दबाते दबाते तो इस तरह से हम काट सकेंगे और देखिए यह इस्टार्टिंग को भी में निकाल कर आपको दिखा देता हूं पूरा वायर कट है यह देखी जब पूरा वार कटेगा तभी कोईल निकल पाएगा तो यह देखिए पूरा वाइर कट चुका है तो दोस्तों यह कटर बिल्कुल सही कटर है यह मैंने मेरे खुद के लिए बनाया है उम्मिद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजी और चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजे नमस्कार